Hello students, good morning to all of you. Welcome to JK Topper. So आज का टॉपिक जो हमारा नेक्स्ट हिस्ट्री का सेशन जो कंटिन्यू चल रहा है उसी को यहाँ पर कंटिन्यू करते हुए नेक्स्ट हम जो क्वेश्चंस हैं थर्टी वो करेंगे यहाँ पर। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि डेली जो है डेली की अपडेट जो है वो आप तक पहुँच सके। ठीक है, सबसे पहले यानी कि नोटिफिकेशन आपको पहुँचे, सबको पता होगा। सो प्लीज़ जो है अपना जो है ये चैनल हमारा सब्सक्राइब कीजिए और जो है साथ का सब्सक्राइब का बटन वो भी प्रेस कीजिए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा नेक्स्ट थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। Who was the first victory of the Portuguese in the east. ठीक है, यहाँ पर आपको पूछा जाता है कि फर्स्ट विक्टोरी का नाम बताना है, कौन है वो, आ, मतलब ईस्ट ईस्ट साइड से। ठीक है, तो जल्दी से बताना इसका सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए देखिए Francisco de Almeida, option B देखो पेड्रो अल्वारेज़ काब्राल, सी है अल्बुकर्क और डी है वास्को दी गामा। तो आपका जो सही आंसर है वो है फ्रांसिस्को दी अल्मीडा। ठीक है, ऑप्शन ए जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which place is known as the gate of ancient India. ठीक है, किस प्लेस को जो ये किस जगह को जो है आ, किस नाम से गेट ऑफ एंशंट इंडिया के नाम से जो है जाना जाता है। नीचे आपको जो है यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, सही आंसर जिसको पता है फटाफट कमेंट सेशन में आंसर दीजिए या अपने पास कॉपी पेन रखिए और नोट करते रहिए। अगर नोट करने का टाइम नहीं है तो नीचे आप कमेंट सेशन में अपना आंसर ड्रॉप कर सकते हैं। सही आंसर आपका है मुजरिस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, about 3000 BC human civilization definitely exist in. ठीक है, तीन हज़ार बीसी के बारे में अगर बात करें जो ह्यूमन सिविलाइजेशन थी वो कितनी यहाँ पर एग्जिस्ट हुई थी। ठीक है, एग्जिस्ट हुई थी। ऑप्शन देखिए इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका या कहीं से नहीं, नोवेयर। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए आपका इंडिया।
Clear? तो वीडियो अच्छी लगेगी, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the striking feature of the Indus Valley civilization was. ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या था? एक स्ट्राइकिंग फीचर था, मतलब rural settlement, civil organisation, sea transport या इंडस्ट्रीज। तो जल्दी से बताएँ, आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि sea transport. Great. Next question है आपके पास, which Mughal emperor tomb was not in India. ठीक है, कौन सा जो मुगल एम्पायर है यहाँ पर इंडिया मर में जो है नहीं है? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या हुमायूं? इंडिया का नहीं था, बताइए जल्दी करिए। मुगल एम्पायर पता होना चाहिए सबको। सही आंसर ऑप्शन बी आपका जहांगीर। ठीक है, सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the Nagara style of temple architecture is associated with North India, South India, East India या वेस्ट इंडिया। नगारा स्टाइल का एक टेंपल का जो आर्किटेक्चर है वो किसको एसोसिएट किया जाता है, किसके साथ किया जाता है? ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है, यानी कि North India. Clear? Any doubt तो कमेंट सेशन में अपना आंसर ड्रॉप कीजिए अगर कहीं डाउट आ रहा है तो। नेक्स्ट है आपके पास, who wrote Gita Govinda. Gita Govinda जो है वो किसके, कौन है उसके जो है राइटर कौन है? जयदेवा, तुकाराम, तुलसीदास या पूर्णदावादास? जल्दी से जल्दी। वेरी गुड, सही answer A, option A Jayadeva. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the 1885 Congress session was held at. ठीक है, 1885 में जो कांग्रेस सेशन हुई थी कहाँ पर हुई थी? गोकुला दास तेजपाल संस्कृत पाठशाला हेड या गोवालिया टैंक या विक्टोरिया हॉल या ब्रैम्बोस्न स्टेडियम। जल्दी से जल्दी आंसर दीजिए, क्या है इसका सही आंसर? ऑप्शन ए आपका गोकुला दास तेजपाल संस्कृत संस्कृत पाठशाला है। ठीक है, Next आ जाता है आपका Gandhara school of art came into existence. सबसे पहले बताइएगा कि गंधारा स्कूल जो है ये कहाँ पर है और इसका जो आर्ट है सबसे पहले कब आया था, कब एग्जिस्टेंस हुआ था? Hinayana sectarian, Mahayana sect, Jainism, independence, Ajivikas. सही आंसर आपका ऑप्शन बी है, महायाना सेक्ट। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी करते हैं हम। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आ चुका है, who wrote poverty and un British rule in India? Poverty और अन ब्रिटिश रूल जो इंडिया में था वो किसने लिखा था? Dadabhai Naoroji, R C Dutt, Charles Wood या M N Rao? Option A जो है बिल्कुल सही है, दादा भाई नौरोजी। ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास, देखिए ये क्वेश्चन जेकेपी में अभी जो फ़िलहाल गर्ल्स का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें जो है ये क्वेश्चन आया गया था, बैटल ऑफ प्लासे। ठीक है, तो क्या है, कौन से साल में जो है बैटल ऑफ हुई थी प्लासे की? प्लासे की जल्दी से बताइए, 1758, 1757, 56 या 50 में? जल्दी से बताएँ। सही आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, 1756 जून की 13 को जो है बैटल ऑफ प्लासे हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन यहाँ पर, what is the original name of Sher Shah? जल्दी से बताना मुझे, सबको पता होगा शेरशाह का जो है ओरिजिनल नेम क्या है? सलीम, हामिद, फरीद या नन ऑफ these? सही आंसर आपका ऑप्शन सी फरीद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, who was the tutor of Shivaji? So Shivaji के जो है ट्यूटर कौन थे? दादा, दादाजी कोंदावा देव, शेरशाह, बीरबल या नन ऑफ these? जल्दी से बताएँ सही आंसर आपका है ऑप्शन ए दादाजी कोंदा, कोंदा देव। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट है आपका, कहीं मिस्टेक है तो आप बता सकते हैं। ठीक है, the year of first Maratha was, पहली मराठा जो है वो कौन से साल में हुई थी?
जल्दी से जल्दी सही आंसर क्या है इसका? सही ऑप्शन जो है इसका आ जाएगा आपका 1775, 1782 में जो है यहाँ पर फर्स्ट मराठा हुई थी। ठीक है, ओके, ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका the Maratha, Maratha script was known as. Maratha script जो है वो किस नाम से भी जानी जाती है? Peshwa script, Modi script, Shivaji script या none of these. Option B is the Modi script. So चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Peshwaship was abolished in the year. Peshwaship जो है वो कौन से साल में एबोलिश हुई थी? 1812, 1815, 1816 या 1818 में? जल्दी से बताएँ सही आंसर। ऑप्शन आपका जो है डी हो जाएगा, 1818 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, who was the last Peshwa. ठीक है, लास्ट पेशवा कौन थे? बालाजी विश्वनाथ, बाजीराव वन, बाजीराव सेकंड या नन ऑफ these. सही आंसर आपका बाजीराव सेकंड। ठीक है, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, सबसे पहले वीडियो को जाके लाइक कीजिए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जो आपके पास यहाँ पर आंसर जो बच्चे दे रहे हैं बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि फीडबैक जो है बहुत ज़रूरी है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the source of swastika symbol. Swastika symbol का जो सोर्स है वो क्या है? Indus valley, silent valley, Dravidians या नन ऑफ these. बताएँ जल्दी से सही answer. Option A Indus valley. ठीक है, स्वातिका सिंबल का जो सोर्स है वो है इंडस वैली। नेक्स्ट है आपके पास फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन आपके पास आ जाता है, metre scale has been discovered from. Metre scale जो है वो कहाँ से जो है डिस्कवर किया था? हड़प्पा से, बनावली से, चंदवारा से या कालीबंगन से? सही आंसर आपका जो है ऑप्शन ए यानी कि हड़प्पा से। ठीक है, मीटर स्केल जो है वो डिस्कवर किया गया था फ्रॉम हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, यहाँ पर देखिए, weapon never used by the Indus people. Indus people के द्वारा कौन सा वेपन जो है यूज़ कभी नहीं किया गया था? Sword, knife, spade, none of these. जिसने हिस्ट्री पढ़ी है उनको सबको पता होगा, तो जल्दी से बताइए। सही आंसर जो है आपका sword, S W O R D, ठीक है। स्वॉर्ड का मतलब क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे, स्वॉर्ड क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, what was the major industries in Chandwara, ठीक है। अ, चंदवारा में जो है मेजर इंडस्ट्रीज क्या थी, ठीक है, bead making, textiles, trade making या क्राफ्ट वर्क। सही आंसर आपका जो है ऑप्शन वन, ठीक है, ऑप्शन जो है ए जो आपका बिल्कुल सही आंसर है, बीड मेकिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए, the word Sinthan, the word Sindhan use was the by the Indus people denoted, ठीक है, इंडस पीपल के द्वारा जो है ये एक वर्ड यूज़ किया गया है सिंधान, ठीक है, किसको डिनोट किया जाता है? सिल्क, आयरन, कॉटन, कॉपर। बताइए किसको वर्ड ये जो है यहाँ पे डिनोट किया जाता है? ऑप्शन सी यानी कि कॉटन को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, evidence of fractional burial has been excavated from, ठीक है, तो यहाँ पर जो है, अ, जो है खुदवाई की गई थी किसकी तरफ से, ठीक है, फ्रॉम लोथल, कोटसीजी, बेन्यूली या हड़प्पा। सही आंसर ऑप्शन डी आपका यानी कि हड़प्पा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, the word god Hume used in the Vedic period denoted. अब जो है ये वर्ड लिया गया है गॉड ह्यूम, ठीक है, वैदिक पीरियड में था, किसको डिनोट किया गया है? राइस, वीट, सीरियल्स या नन ऑफ दीज। बताएँ जल्दी से किसको डिनोट किया था? ऑप्शन बी आपका वीट को, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास यावा डिनोटेड। अब जावा जो वर्ड है ये डिनोट किया गया है वीट, राइस, बार्ले या नन ऑफ दीज। जल्दी से बताएँ सही आंसर इसका क्या होगा। यावा जो है किसको यहाँ पर डिनोट किया गया था? उससे पहले वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कीजिए। तो सही आंसर आपका ऑप्शन सी बार्ले, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास, आप देखिए यहाँ पर वैदिक टर्म सीता डिनोटेड। वैदिक टर्म है सीता, किसको डिनोट किया है? बैटलफील्ड, पैडी फील्ड, प्लॉट फील्ड या नन ऑफ दीज।
सही आंसर आपका ऑप्शन सी जो है वो हो जाएगा, ठीक है, प्लॉफ्ड फील्ड। नेक्स्ट आपके पास है who established the city of Pataliputra, ठीक है, ये जो सिटी है आ, किसने एस्टेब्लिश की थी? अजाता संत्रु, अजास्त्रु, बिम्बिसारा या none of these. Option A आपका जो है, ठीक है, अजाता संत्रु ने यहाँ पर ये सिटी जो है एस्टेब्लिश की थी, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। The great historian who wrote about Alexander Indian invasion. Great historian कौन है आपके? अलेक्जेंडर। इन्होंने इन्वेशन किया था, ठीक है, जल्दी से बताएं किसको? सोक्रेट्स, एराइन, अजास्त्रु या नन ऑफ दीज। सही answer option B Arrian. Next question है आपका हु रोट चारका समिथाल, ठीक है, हु रोट चारका समिथा, किसने लिखी है? कौटिल्या, चारका, आर्यभट्टा या नन ऑफ दीज। ये लिखी है चारका ने, ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, यहाँ पर देखिए आपका जो है यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है sixty, who is the Sanskrit scholar in the court of Chandragupta. इस क्वेश्चन का जो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का जो है आंसर आप स्टूडेंट्स से मुझे यहाँ पर देंगे। जब आप कमेंट सेशन में मुझे आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी लिख के, देन आप मुझे उसका ऑप्शन लिखिए, ठीक है स्टूडेंट्स। और बाकी जो है किसी क्वेश्चन में कहीं डाउट आया है आपको तो कमेंट ज़रूर कीजिए। और बाकी जो है हमारा टेलीग्राम का चैनल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी जाके वहाँ पर ज्वाइन कीजिए ताकि डेली की जो है अपडेट वहाँ पर आपको मिल सके, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज का सेशन जो है हम यहाँ पर ही ख़त्म हो करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए ख्याल रखिए students. Bye bye, take care.